प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका। पिछले वीडियो में हमने उपमा और रूपक के विषय में जानकारी प्राप्त की थी। ये सादृश्यमूलक अलंकार हैं। उपमा में किसी गुण या विशेषता अथवा क्रिया के कारण एक वस्तु की समानता या उपमा दूसरी वस्तु से की जाती है। इसी प्रकार रूपक में एक वस्तु पर दूसरी वस्तु का आरोप कर दिया जाता है, अर्थात एक वस्तु को दूसरी वस्तु बना दिया जाता है। इन अलंकारों के चार अंग कहे जाते हैं, उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द। अब हम रूपक के भेदों के विषय में जानेंगे। रूपक के प्रमुखतः तीन भेद होते हैं, सांग रूपक, निरंग रूपक और परंपरित रूपक। सांग रूपक, अब सांग रूपक को जानें। सांग का अर्थ है स धन अंग, अर्थात अंग सहित। इसमें उपमेय पर उपमान का आरोप किया जाता है और यह आरोप अव्ययों अर्थात अंगों सहित होता है। जब उपमेय को उपमान बनाया जाता है तो उपमान के अंगों को भी उपमेय के साथ बताया जाता है। उदाहरण के लिए, ऊधो मेरा हृदय तल था एक उद्यान न्यारा, शोभा देती अमित उसमें कल्पना क्यारियां थी। न्यारे न्यारे पुष्प कितने भाव के थे अनेकों, उत्साहों के विपुल विटपी मुग्धकारी महा थे। यहाँ यशोदा के हृदय को उद्यान बताया गया है और उपमान के अनेक पक्षों, क्यारियां, पुष्प, विटप इत्यादि का आरोप क्रमशः कल्पना, भाव, उत्साहों, उत्साह आदि पर किया गया है। अर्थात यहाँ पर उपमेय पर उपमान का आरोप तो किया ही गया है, वहीं उपमान के अंगों का आरोप भी उपमेय के अंगों पर किया गया है। अर्थात जब उपमेय पर उपमान के अंगों सहित आरोप हो, ध्यान दें उपमेय पर उपमान का आरोप तो होगा ही, लेकिन उपमान के अंगों का आरोप भी उपमेय के अंगों पर होगा, तो वहाँ पर सांग रूपक अलंकार होता है। अब अन्य उदाहरण देखिए। निर्वासित थे राम राज्य था कानन में भी, सच ही है श्रीमान भोगते सुख वन में भी। चंद्रा तप था व्योम तारका रत्न जड़े थे, स्वच्छ दीप था सोम प्रजा तरुपुंज खड़े थे। शांत नदी का स्रोत बिछा था अति सुखकारी, कमल कली का नृत्य हो रहा था मनहारी।
इसका विश्लेषण करने से ज्ञात होता है कि कानन पर राज्य का आरोप किया गया है। कानन अर्थात जंगल पर, वन पर राज्य का आरोप किया गया है और राज्य के जो अंग हैं, उनका आरोप कानन के अंगों पर भी किया गया है। जैसे राज्य पर कानन का, राजा पर श्री राम का, चंदोवा पर व्योम का, रत्न पर तारों का, दीप पर सोम अर्थात चंद्रमा का, प्रजा पर तरुपुंज का, बिछावन पर शांत नदी के जल का और नर्तक पर कमल कली का। इस प्रकार विवेच्य उदाहरण सांग रूपक का उदाहरण कहा जाएगा। आगे देखते हैं, जहाँ उपमेय पर उपमान का अंगों सहित आरोप हो, वहाँ सांग रूपक अलंकार होता है। इसी प्रकार का एक प्रसिद्ध उदाहरण है, उदित उदयगिरी मंच पर रघुवर बाल पतंग, विकसे संत सरोज सब, हर्षे लोचन भ्रंग। अगला भेद है निरंग रूपक। जब केवल उपमेय पर उपमान का आरोप किया जाए, अर्थात जहाँ मात्र उपमेय को ही उपमान बनाया जाए, अंगों का आरोप ना हो, वहाँ पर निरंग रूपक होता है। निरंग शब्द को देखें तो निह धन अंग, अर्थात अंग रहित। तो जहाँ पर केवल बिना अंगों के उपमेय पर उपमान का आरोप होता है, वहाँ पर निरंग रूपक होता है। उदाहरणार्थ मुख चंद्र, मुख पर चंद्र का आरोप। इसी तरह से चरण कमल मृदु मंजु तिहारे, यहाँ पर चरण पर कमल का आरोप, अतः निरंग रूपक है। अब इसी प्रकार एक तीसरा भेद है परंपरित रूपक। परंपरित रूपक में दो रूपक होते हैं और एक रूपक आधार रूपक होता है। यदि उस रूपक को समाप्त कर दिया जाए तो दूसरे रूपक का महत्व स्वतः ही समाप्त हो जाता है, अर्थात एक रूपक दूसरे रूपक पर आश्रित होता है। उदाहरण के लिए जय जय गिरिवर राज किशोरी, जय महेश मुख चंद चकोरी। यहाँ पर महेश के मुख को चंद्र बताया गया है, अतः गिरिवर राज किशोरी को चकोरी बताया गया है। चकोरी रूपक तभी तक सार्थक है जबकि जब तक कि महेश का मुख चंद्र है। यदि महेश का मुख चंद्र नहीं रहेगा तो गिरिवर राज किशोरी का चकोरी होना महत्वहीन हो जाएगा। इसी प्रकार का एक अन्य उदाहरण है, आशा मेरे हृदय मरु की मंजु मंदाकिनी है। यहाँ हृदय पर मरु का अर्थात रेगिस्तान का आरोप किया गया है, अतः आशा को मंदाकिनी बनाया गया है। आशा का मंदाकिनी होना तभी तक सार्थक है जब तक हृदय मरु है। अन्य उदाहरण देखिए, प्रेम अतिथि है खड़ा द्वार पर, हृदय कपाट खोल दो तुम।
इसी प्रकार आरोपण के तरीके को लेकर दो भेद अन्य किए गए हैं। एक है अभेद रूपक और दूसरा है तद्रूप रूपक। ये जो भेद किए गए हैं, वो उपमेय पर उपमान का आरोप किस तरीके से किया गया है, उसके प्रकार को, उसके तरीकों को देखते हुए ये भेद किए गए हैं। पहला अभेद रूपक और दूसरा तद्रूप रूपक। जब उपमेय को उपमान बना दिया जाए, दोनों में कोई भेद ना छोड़ा जाए, पूरा आरोप उपमेय पर उपमान का कर दिया जाए तो अभेद रूपक होता है, जैसे मुखचंद्र, चरण कमल इत्यादि। इसी प्रकार इस अभेद रूपक के भी तीन भेद बताए गए हैं। पहला सम अभेद रूपक, दूसरा न्यून अभेद रूपक, तीसरा अधिक अभेद रूपक। सम अभेद रूपक में पूर्ण आरोप कर दिया जाता है। उपमेय पर उपमान का पूरा आरोप, पूर्ण आरोप कर दिया जाता है, पूर्ण रूप से आरोप कर दिया जाता है तो वहाँ पर सम अभेद रूपक कहा जाता है। दूसरा है न्यून अभेद रूपक। न्यून अभेद रूपक में उपमेय में उपमान की अपेक्षा कोई थोड़ी सी कमी हो, बताई गई, बताई जाती है। अर्थात उपमेय में उपमान की अपेक्षा कोई थोड़ी सी कमी बताई जाती है तो उसको न्यून अभेद रूपक कहा जाता है। जैसे मयंक है शाम बिन कलंक का, यहाँ पर मयंक मयंक में जो कलंक है वो शाम में नहीं है, अतः एक कमी यहाँ पर बताई गई है, अतः यह है न्यून अभेद रूपक। तीसरा है अधिक अभेद रूपक। इसमें उपमेय में उपमान की अपेक्षा कोई बात अधिक होती है, वहाँ पर अधिक अभेद रूपक कहा जाता है। उदाहरण के लिए स्वर्ण है शाम सुगंध से भरा, यहाँ पर उपमेय में सुगंध अधिक बताई गई है, इसलिए अधिक अभेद रूपक कहा गया है। दूसरा भेद है तद्रूप रूपक। जब उपमेय को उपमान का रूप दिया जाए पर दोनों में कुछ भेद रख दिया जाए, अर्थात पूरी तरीके से आरोप न किया जाए, उसमें कोई न कोई भेद रख दिया जाए, कोई न कोई एक अलग अलगाव रख दिया जाए, तो वहाँ पर तद्रूप रूपक अलंकार होता है। यह भेद दूसरा, दूजा, अन्य, अपर, अर्थात अन्य बोधक शब्दों से प्रकट किया जाता है। अर्थात जब उपमेय पर उपमान का आरोप तो किया जाता है पर उसे वही नहीं बताकर दूसरा रूप बताया जाता है, उपमान का दूसरा स्वरूप बताया जाता है। उदाहरण के लिए अवधपुरी अमरावती दूजी, दशरथ दूजो इंद्रमही पर, यहाँ पर अवधपुरी को दूसरी अमरावती बताया गया है। वही अमरावती नहीं, दूसरी अमरावती बताया गया है। इसी प्रकार दशरथ को इंद्र बताया है, पर वही इंद्र नहीं, दूसरा इंद्र। तो इस प्रकार यहाँ पर दूसरे शब्द का प्रयोग हुआ है, अतः यहाँ पर तद्रूप रूपक अलंकार कहा जाता है, कहा जा सकता है। अब इस प्रकार जब उपमेय पर उपमान का आरोप किया जाता है तो रूपक अलंकार होता है। संक्षेप में हम केवल इतना अच्छे से जान लें कि जब उपमेय पर उपमान का आरोप किया जाता है तो रूपक अलंकार होता है। अब अगला उदाहरण, अगला अलंकार हम देखते हैं, उत्प्रेक्षा अलंकार। जब एक वस्तु को दूसरी वस्तु मान ली जाती है, अर्थात वह वस्तु होती नहीं है लेकिन उसे मान ली जाती है। जब एक वस्तु को दूसरी वस्तु मान ली जाती है और ये मानना किसी साधारण धर्म के कारण होता है, अर्थात जब उपमेय में उपमान की संभावना की जाती है, इसके लिए कोई साधारण धर्म, कोई सामान्य जो विशेषता दोनों में एक जैसी अवश्य ही होती है। इसमें उत्प्रेक्षावाचक शब्दों का प्रयोग किया जाता है, जैसे मनु, मानो, जनु, जानो, मनहु, इव इत्यादि। उदाहरण के लिए नेत्र मानो कमल, यहाँ पर नेत्र कमल नहीं है परंतु मान लिए गए हैं। एक अन्य उदाहरण इस प्रकार है, अति कटु वचन कहति वे के केही, मानहु लोन जरे पर देही। यहाँ पर कटु वचन में जले पर नमक की संभावना की गई है, अतः उत्प्रेक्षा अलंकार कहा जाएगा। उत्प्रेक्षा के तीन भेद हैं, वस्तुत्प्रेक्षा, हेतुत्प्रेक्षा और फलोत्प्रेक्षा। वस्तुत्प्रेक्षा में जब एक वस्तु में दूसरी वस्तु की संभावना की जाती है तो वस्तुत्प्रेक्षा होती है, अर्थात यहाँ उत्प्रेक्षा वस्तु में होती है। उदाहरण के लिए हरिमुख मानो मधुर मयंक, यहाँ हरि के मुख में चंद्रमा की संभावना की गई है, अतः यह वस्तुत्प्रेक्षा अलंकार का उदाहरण है। अब दूसरा भेद है हेतुत्प्रेक्षा, जब अहेतु में हेतु की संभावना की जाए। यहाँ हेतु का अर्थ है कारण, अर्थात जब जो कारण नहीं है उसे कारण मान लिया जाए तो हेतुत्प्रेक्षा अलंकार कहा जाएगा। उदाहरण के लिए अरुण भय कोमल चरण भुवि चलिवे ते मानो, यहाँ चरण के लाल होने का कारण धरती पर चलना मान लिया गया है, जबकि लाल चरण स्वाभाविक सौंदर्य के कारण है, पृथ्वी पर चलने के कारण नहीं। अतः यहाँ जो कारण नहीं है उसे कारण मान लिया गया है। एक अन्य उदाहरण देख, देखते हैं, मुख सम नहीं याते रहत चंद ही छाया छाया छाय।
चंद्रमा पर जो छाया है उसका कारण मुख के समान नहीं होना बताया है, अर्थात वह कालिमा मुख के समान नहीं होने की पीड़ा के कारण है। पर ऐसा नहीं है, वास्तविकता में तो चंद्रमा का स्वरूप ही ऐसा है। अतः यहाँ भी अकारण को कारण मान लिया गया है, अतः हेतुत्प्रेक्षा अलंकार है। इसी प्रकार तीसरा भेद है फलोत्प्रेक्षा। अफल में फल की संभावना की जाए, जहाँ अफल में फल की संभावना की जाए वहाँ फलोत्प्रेक्षा होती है। अब यहाँ फल का अर्थ उद्देश्य से है, अर्थात जो फल नहीं है, तात्पर्य जो उद्देश्य नहीं है उसे उद्देश्य या फल मान लिया जाता है, वहाँ फलोत्प्रेक्षा अलंकार होता है। उदाहरण के लिए तव मुख समता लहन को जल सेवत जल जात। यहाँ पर कमल में, कमल के जल में रहने पर संभावना की जा रही है कि वह मुख के समान बनने के लिए जल में रह रहा है या जल में तप कर रहा है, परंतु ऐसा है नहीं, वह तो जन्मता ही जल में है। यहाँ अफल में फल की संभावना की जा रही है, अतः फलोत्प्रेक्षा कही जाएगी। अर्थात जो उद्देश्य नहीं है उसको यहाँ उद्देश्य बना दिया गया है, अतः यह फलोत्प्रेक्षा का उदाहरण है। एक अन्य उदाहरण देखते हैं, बढ़त ताड़ को पेड़ यों मन चूमन आकाश। यहाँ पर जो उद्देश्य नहीं है उसे उद्देश्य बना दिया गया है। ताड़ का वृक्ष अपनी प्रकृति से बढ़ता है, परंतु यहाँ बताया गया है, ये संभावना की गई है कि ये आकाश को चूमने के लिए बढ़ रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। इस प्रकार यह फलोत्प्रेक्षा अलंकार का उदाहरण माना जाएगा। यहाँ यह समझने का प्रयास करेंगे कि कैसे पता लगाएं कि अमुक उदाहरण फलोत्प्रेक्षा का है या हेतुत्प्रेक्षा का है। तो प्रश्न करें कि किस उद्देश्य से कार्य हो रहा है, किस फल की प्राप्ति के लिए कार्य किया जा रहा है। तो अगर उस उद्देश्य का अथवा फल का उत्तर मिले तो फलोत्प्रेक्षा, और उत्तर प्राप्त न हो तो हेतुत्प्रेक्षा। जैसे ताड़ का वृक्ष क्यों बढ़ रहा है? उत्तर है आकाश को छूने के लिए। तो उत्तर प्राप्त उत्तर प्राप्त हुआ कि उसका उद्देश्य आकाश को छूना है, अतः फलोत्प्रेक्षा का उदाहरण है। इसी प्रकार पैर लाल होने का क्या उद्देश्य है? तो उत्तर कुछ भी प्राप्त नहीं होता। तो जहाँ पर उत्तर प्राप्त नहीं होता है वो हेतुत्प्रेक्षा अलंकार का उदाहरण है, वहाँ पर हेतुत्प्रेक्षा अलंकार होगा। संक्षेप में, जब एक वस्तु में दूसरी वस्तु की संभावना की जाए और उत्प्रेक्षा सूचक शब्दों का जनु, जानो, मनु, मानो, इव इत्यादि शब्दों का प्रयोग हो तो उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो आज बस इतना ही। धन्यवाद। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए।